Welcome back to Satyajit's Kitchen. आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक बहुत फेमस और उतनी ही आसान और उससे ज़्यादा हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी moong dal chilla की। अब टिपिकली हम मूंग दाल के चिले बनाते नहीं हैं क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि अगर वो मूंग दाल भिगोनी पड़ेगी, उसके बाद उसे पीसनी पड़ेगी, फिर बनाना पड़ेगा, बड़ी लेंदी प्रोसेस है। तो उसके लिए मैं आज बनाने वाला हूँ मूंग दाल के चिले मूंग दाल का आटा इस्तेमाल करके। तो रेसिपी की शुरुआत करते हैं एक अच्छा लाल टमाटर लेकर रफली चॉप करेंगे उसे। एक मिक्सर जार में टमाटो, उसी के साथ 3 हरी मिर्च, थोड़ा अदरक और इसे पीस लेते हैं। ये पेस्ट हमारी बन गई और आप समझ लीजिए कि आपका आधा काम भी हो गया। एक बड़ा बोल मैं उसमें ले रहा हूँ ये मूंग दाल का आटा जो बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है। इस आटे में मिलाएंगे थोड़ा जीरा, जीरा के साथ ही थोड़ी हल्दी और नमक, उसी के साथ थोड़ी चीनी। जो हमने पेस्ट बना के रखी थी वो इसके अंदर, कटा हुआ धनिया। मिक्सर में काफ़ी सारा पेस्ट है तो हम इसी के अंदर पानी मिलाएंगे।
थोड़ा थोड़ा पानी मिला के इसका एक बैटर बना लेंगे। It's an ideal recipe for breakfast. Almost 1.5 से 2 कप पानी मिलाने के बाद आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कैसे है। It's a proper flowing consistency और एट the same time अगर आप चम्मच इसके अंदर डिप करें तो आपका चम्मच पूरा कोट हो जाता है, which is how आपका बैटर होना चाहिए। यहाँ पे एक पैन गरम करने के लिए रखते हैं हम। जब तक पैन गरम हो रहा है हम चिला का जो स्टफिंग है वो बनाते हैं। एक बोल में ताज़ा फ्रेश कोकोनट, उसमें मिलाएंगे थोड़ा चॉप्ड अनियन, थोड़ी कोरिएंडर और एक हरी मिर्च बारीक कट करके, बिल्कुल थोड़ा सा नमक और बिल्कुल हल्की सी चीनी। ये स्टफिंग हो गया तैयार। तवा जब गर्म हो जाएगा, थोड़ा तेल, एक टिश्यू पेपर या किसी चीज़ से मैं तेल थोड़ा स्प्रेड आउट कर लूँगा और जो हमारा चिला का बैटर है, डोसे इतना पतला भी नहीं करना है इसे और उत्तप्पे इतना मोटा भी नहीं रखना है। कवर कर लेंगे, एक आधे मिनट के बाद चेक कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर बबल्स आके वो कुक हो रहा है। Perfect light golden brown colour. बहुत कम ऑयल में ये पक जाता है। एक साइड से तो हो चुका है, दूसरी साइड में भी थोड़ा लाइट गोल्डन होने तक इसे हम सेक लेंगे। चेक कर लेते हैं दूसरी साइड हुई है कि नहीं, और वो हो चुकी है। हमारा चीला बनके तैयार है। जो हमने यहाँ पे नारियल और प्याज का मिक्सचर बनाया था वो थोड़ा इसके ऊपर, इसको कर लेते हैं टर्नओवर और आसान सी ब्रेकफास्ट के लिए हेल्दी रेसिपी moong dal chilla की है बनके तैयार। इसे हरी चटनी के साथ सर्व कीजिए। मज़ेदार सा ब्रेकफास्ट है, कभी भी अच्छा लगेगा। एक और बनाते हैं। 2 चम्मच बैटर कवर कर लेंगे इसे। ठीक है, ये बन गया हमारा दूसरा चिला। बनाया हुआ मिक्सचर बीच में स्टफ करेंगे। तो बनके तैयार है हमारा ये मूंग दाल का चिला। उसे सर्व करते हैं। गर्मा गर्म मूंग दाल के चिले तैयार है। उसे सर्व करते हैं हरी चटनी के साथ। थोड़ी तीखी वाली चटनी अगर आप बनाएंगे तो खाने में और मज़ा आएगा। तैयार है अ परफेक्ट ब्रेकफास्ट रेसिपी। गर्मा गर्म मूंग दाल के चिले बनके तैयार है। ब्रेकफास्ट के लिए आइडियल है और बच्चों को तो पसंद आने ही वाले हैं। तो प्लीज़ अपने घर पे बनाइए और सबको खिलाइए, खुद भी खाइए। घर वाले खुश तो आप खुश, आप खुश हम खुश। अगली बार ज़रूर मिलेंगे शायद एक और ब्रेकफास्ट रेसिपी के साथ। Until then, happy cooking.